Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आई हूँ और ये रेसिपी बहुत अमेजिंग मतलब बहुत डिलीशियस बनने वाली है, क्योंकि आलू मटर, गोभी मटर, गाजर मटर मटर सब खा खा के बोर हो चुके हैं, तो हम बनाएंगे खाली मटर की ही सब्जी। तो देखिए, मैंने यहाँ पे मटर लिए हैं और मटर को अच्छे से इसमें मैं कूटूंगी, मतलब इनका कुचरा बना लेते हैं ना, वो कुचरा सा बना लूँगी इसका। आपके क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं है, आप बताने ज़रूर कमेंट करके। तो मैं इसको कूट लूँगी। आप मिक्सी में भी एक बार थोड़ा सा घुरटा लगाना है इसमें, बाकी इसमें कूटने से थोड़ा ज़्यादा टेस्टी बनेगा, क्योंकि मशीनों का सामान तो मशीनों से होता है ना, तो इसलिए हाथ से जो करते हैं वो अच्छा रहता है। और अभी मैंने एक पैन ले लिया है, हमारा पैन गर्म हो चुका है, तो मैं इसमें ले रही हूँ मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे क्योंकि वो होना ज़रूरी है। तो मैं इसमें डाल देती हूँ ये जीरा, इसको भी हम तड़कने देंगे अच्छे से। और थोड़ी सी डाली मैंने राई, और अभी मैं डाल देती हूँ इसमें प्याज। प्याज को हम अच्छे से हल्का ब्राउन होने तक पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर जो भी नए फ्रेंड्स आते हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और आपको ये रेसिपी कैसी लगती है एक कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने ले लिया अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का थोड़ा सा पेस्ट, जिसको मैंने मिक्सी में पीस लिया था। तो इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे, क्योंकि गैस मेरा फुल है तो ये जल्दी से फ्राई हो जाएगा। तो अभी फ्राई हो चुका है, तो मैं इसमें डाल देती हूँ ये सारे मसाले, जिसमें मिर्ची, हल्दी, धनिया और नमक, चार ही मसाले लिए हैं। उनको अच्छे से मैं इसमें मसाले में मिला दूंगी अच्छे से। ये देखिए एकदम पक जाएगा हमारा। तो साथ में हम डाल दे देंगे इसमें एक मीडियम साइज़ का, बड़ा साइज़ का मैंने टमाटर कट किया है, उसको मैं डाल देती हूँ। वो भी अच्छे से इसमें ही साथ में ही पका लूँगी, जिससे क्या होगा एक अच्छी सी ग्रेवी तैयार हो जाएगी। तो मिला दिया मैंने अच्छे से इसको, और अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, जिससे क्या हो मसाले जले नहीं। तो पानी हमें इसमें मिला दिया है थोड़ा थोड़ा करके, जितना हमें चाहिए ग्रेवी के लिए। तो ये देखिए अभी मैं इसको ढक्कन लगा के पकाऊंगी पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ पे मेरे सारे मटर को देखो मैंने एक बाउल में डाल लिया है, सारे एकदम ऐसे ही हमें उसको करना है। और ये ग्रेवी हमारी चेक कर लेते हैं। तो देखा तो अभी थोड़ा सा टमाटर को और गलाना है, क्योंकि टमाटर अच्छे से पके नहीं है। तो इसको ढक्कन लगा के मैं अच्छे से पका लूँगी। ये देखिए बनके एकदम रेडी हो गई ग्रेवी। तो अभी हम डाल देते हैं ये सारे जो मटर हमने कूट के रखे थे वही मटर को इसमें मैं ऐड कर दूंगी। सारे टमाटर भी हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। तो देखिए ये सारे टमाटर सॉफ्ट होने के बाद ही हमें ये मटर वगैरह सब ऐड करना है, क्योंकि मटर को ज़्यादा पकने में टाइम नहीं लगता है। वो भी ऐसे भी अभी कच्चे कच्चे मटर आ रहे हैं। तो इसको मैं अच्छे से मिला लूँगी। ये देखिए अच्छे से इसको मिलाना है। और यहाँ पे आप एक स्पून गरम मसाला डाल सकते हैं। देखिए एकदम तेल छोड़ दिया है। तो अभी मैं इसमें थोड़ा पानी ऐड करूँगी कि इतना सूखी सब्ज़ी पसंद नहीं आती है, थोड़ा सा मतलब हल्का सा पानी होना चाहिए तरी जैसा। तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला, आधा गिलास के लगभग, और इसको मैं थोड़ा पकाऊंगी।
तो इसको ढक्कन लगा के हम पका लेते हैं इसको अच्छे से। एक बॉईल अच्छे से लेके आना है इसमें, तभी हमारी सब्ज़ी रेडी हो जाएगी। देखिए तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा भुना हुआ जीरा डाला है। गरम मसाला मैंने पहले ही ऐड कर दिया था। तो मैं इसी को अच्छे से मिला लूँगी और थोड़ा ढक्कन लगा के सिर्फ दो मिनट के लिए मैं और देखूँगी चेक करके। तो देखिए हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हो चुकी है। तो आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए मटर पूरा अच्छे से गल चुका है और इस तरह से मैंने ये रेसिपी बनाई के रेडी कर ली है। और प्लीज़ प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। प्लीज़ प्लीज़ आपका सपोर्ट मुझे ज़रूरत है तो ज़रूर ज़रूर अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा।